हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी मेंटर रूपाली गोयल और आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा आपका टॉपिक, ठीक है। बेसिकली वैसे ये आपका डाउट है कि हमें वाटर में एसिड को ऐड करना चाहिए या हमें एसिड में वाटर को ऐड करना चाहिए। क्या बोला मैंने? या तो हमें, मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, ठीक है, मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन है जिसमें मैं वाटर लेकर वाटर लेकर उसमें से एसिड डालूं, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है मेरे पास कि मैं कंटेनर में एसिड ले लूं और एसिड में वाटर डालूं। तो मुझे बताइए कि हमें एसिड में वाटर ऐड करना चाहिए या वाटर में एसिड ऐड करना चाहिए, कौन सा करेक्ट है? अगर आपके अकॉर्डिंग पहला वाला करेक्ट है तो पहला वाला करेक्ट क्यों है, और अगर आपके अकॉर्डिंग सेकंड वाला ऑप्शन सही है तो सेकंड वाला ऑप्शन भी करेक्ट क्यों है? इसका रीज़न क्या होगा आपके पास? तो देखते हैं, इस चीज़ को जानते हैं। सो, मैंने आपसे क्या पूछा कि एसिड को वाटर में डालना चाहिए या वाटर को एसिड में डालना चाहिए, ठीक है। तो करेक्ट आपके पास, जो करेक्ट आपके पास मेथड है वो क्या है कि आपको हमेशा, आपको हमेशा वाटर में एसिड ऐड करना चाहिए। जो आपका वाटर होता है, ठीक है, वो ज़्यादा लेकर उसमें एसिड थोड़ा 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 ऐड करना चाहिए। कभी भी, कभी भी एसिड में वाटर ऐड नहीं करते, कभी भी एसिड में वाटर ऐड नहीं करते, ठीक है। मैं दोबारा बोल रही हूँ आपको कि आपके पास हमेशा हमेशा always add acid to water, always add acid to water, never add your water to acid. जब भी आप ऐसे करेंगे तो होगा क्या, जैसे देखिए यहाँ पर इस, इस जो आपके पास, ये आपके पास एक ग्लास, आप बोल सकते हैं ट्रे है बेसिकली, इसमें ऊपर से अगर आप ध्यान से देखेंगे ना, इसमें से ऊपर, ऊपर से ना हम ड्रॉप वाइज इसमें वाटर डाल रहे हैं, इसमें अभी ड्रॉप वाइज डाल रहे हैं देखो। और अगर ड्रॉप वाइज डालने के ऊपर इतना विग्रस रिएक्शन है, इतना विग्रस रिएक्शन है, तो अगर आप थोड़ा सा भी ज़्यादा वाटर अगर आप इसमें ऐड कर देंगे तो कितना ज़्यादा एक्सप्लोजिव रिएक्शन हो जाएगा, राइट। तो ये तो मुझे समझ में आ गया कि कभी भी, कभी भी मेरे को वाटर एसिड में ऐड नहीं करना है, नेवर नेवर, ठीक है। कभी भी जो आपके पास एसिड है उसमें वाटर नहीं जाएगा, हमेशा वाटर में एसिड जाएगा। समझ में आया सबको कि ऐसा मेरे पास जो मेरे दो ऑप्शंस थे उसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, ये समझ में आया ना आपको? तो देखिए, अब देखिए इसका रीज़न क्या है कि हम ऐसा क्यों करते हैं कि आपके वाटर में एसिड ऐड करते हैं, रीज़न क्या है इसका, इसको ध्यान से देखिए। अब देखिए मेरे पास दो ऑप्शन है, दोनों ऑप्शंस को यहाँ बना लेते हैं। पहला ऑप्शन है जिसमें मैंने क्या लिया, यहाँ पर वाटर लिया और ऊपर से ड्रॉप वाइज, ऊपर से ड्रॉप वाइज इसमें एसिड ऐड किया, ठीक है। एक कंटेनर में से ऊपर से एसिड ऐड किया। सेकंड मैंने सेकंड मैंने जो ऑप्शन लिया उसमें अपन ने क्या किया, आपके कंटेनर में हमने एसिड रखा, आपके कंटेनर में बेटा हमने एसिड रखा और, और आपके पास वाटर को ऊपर से ड्रॉप वाइज उसमें पोर किया, राइट। ऐसे किया हमने। मैंने बोला कि ये ऑप्शन सही है, ये ऑप्शन गलत है। इसका रीज़न क्या है, जो आपका एसिड होता है ना, ये होता है हाईली कॉन्सेंट्रेटेड, बहुत कॉन्सेंट्रेटेड आपके पास ये सॉल्यूशन है बेटा, ठीक है। और जैसे ही आप इसमें वाटर ऐड करते हो, जैसे ही आप इसमें वाटर ऐड करते हो, एकदम से बहुत सारे H पॉजिटिव रिलीज होते हैं। एसिड है, एसिड में से, एसिड में से बहुत सारे, एसिड में से बहुत सारे H पॉजिटिव रिलीज होंगे। ये जो बहुत सारे H पॉजिटिव रिलीज होंगे, ये क्या करेंगे, इसमें, इसमें बहुत सारी हीट रिलीज करेंगे, बहुत सारी हीट रिलीज करेंगे, ठीक है। अब अगर आपके कंटेनर में जो हीट है उसको बाहर निकलने के लिए कहीं से स्पेस नहीं मिल रहा है, तो वहां पर क्या होगा, आपके जो आसपास के मॉलिक्यूल्स हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि बेसिकली हीट भी तो एनर्जी ही है ना। वो क्या करेगी कि वहां पर जैसे यहाँ पर जैसे ही ड्रॉप गिरा, बहुत सारे H पॉजिटिव निकले, बहुत सारी हीट निकली, ठीक है। अब वो हीट को बाहर निकलने के लिए स्पेस नहीं है, राइट। तो वो जो हीट है वो यहाँ पर ये जो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, उसको एक्वायर कर लेंगे, काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और अगर आपके मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी एकदम से बढ़ जाएगी तो वहाँ पर क्या होगा, फिर वहाँ पर ऐसे स्प्लैश करके आपका एसिड बाहर आएगा, या बोल सकते हैं वहाँ पर एक्सप्लोजन होने के भी चांसेस हैं। अगर आप एकदम से बहुत सारा वाटर इसमें ऐड कर दें तो यहाँ पर इतनी ज़्यादा हीट निकलेगी कि यहाँ से क्या हो जाएगा, एक्सप्लोजन हो जाएगा। हरजोत, हम यहाँ पर चैप्टर नहीं डिस्कस कर रहे हैं बेटा, हम आपको एक छोटे से टॉपिक के बारे में इन्फॉर्म कर रहे हैं कि अगर आपके पास एसिड और वाटर है तो वाटर में एसिड डलेगा या एसिड में वाटर डलेगा, ठीक है। तो उस चीज़ को समझिए और उस चीज़ के रीज़न को अच्छे से समझिए। हाँ जी, सेकेंड ऑप्शन था जो मेरा करेक्ट ऑप्शन था, उसमें क्या था कि आपके पास वाटर था और वाटर में आप एसिड ऐड कर रहे थे। वाटर तो बेटा आपका कैसा सॉल्यूशन है, ये तो आपका डाइल्यूट सॉल्यूशन है, डाइल्यूट कंपाउंड है आपके पास, राइट। अगर आप इसमें एसिड ऐड करेंगे तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होगा, मतलब इतनी ज़्यादा एक्सोथर्मिक रिएक्शन नहीं होगी, जो हीट थोड़ी बहुत निकलेगी वो आपका जो वाटर है वो बहुत इजीली क्या कर सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है। ठीक है, समझ में आया ना सबको? जब भी, जब भी अब आपको एसिड और वाटर दिखे तो हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना कि कभी भी एसिड में वाटर नहीं डलेगा, हमेशा वाटर में एसिड हम ऐड करेंगे, राइट। हाँ जी, देखिए क्या होगा अगर आप, अगर आप एसिड में वाटर डालेंगे तो इस तरह से एक्सप्लोजन हो जाएगा, ठीक है ना। तो हमेशा करेक्ट जो आपके पास, जो करेक्ट आपके पास मेथड है उसमें क्या है कि वाटर में एसिड डलेगा, और वाटर में भी जब आप एसिड डालते हो ना तो उसको कंटिन्यू स्टर करना पड़ता है, सो that जो एनर्जी है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो, क्योंकि जो एसिड है वो बहुत ज़्यादा हीट रिलीज करता है, ठीक है। और उस हीट को इवनली स्प्रेड करने के लिए जैसे ही आप वाटर में एसिड डालेंगे उसको कंटिन्यू स्टर करना पड़ेगा, ठीक है बेटा। तो ये आपका आज का टॉपिक था जिसमें हमने समझाया आपको कि आपको कौन सा मेथड यूज करना चाहिए और उसका एक प्रॉपर रीजन भी आपको असाइन किया, राइट। और देखिए आपके पास आपकी Doubtnut App जो है वो लेके आ रही है क्लास टेंथ का वीआईपी कोर्स इंग्लिश मीडियम में, जिसमें आपको जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनके आपको बहुत अच्छे मेंटर्स मिलेंगे, आपका एक एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर किया जाएगा और आपके जो भी डाउट्स हैं उनको बहुत अच्छे से यहाँ पर सॉल्व किया जाएगा। हाँ जी, देखिए इस ऐप में बेसिकली है क्या, ये कोर्स जो है वो आपको क्या-क्या प्रोवाइड करेगा। सबसे पहले तो आपको सिखाया जाएगा कि आप इस ऐप को कैसे यूज़ करें। हाँ जी Mansi, thank you so much, thank you so much Sneha. Dilute का बेटा मतलब होता है कि जिसमें आपके पास थोड़ी कॉन्सेंट्रेशन कम हो। जैसे मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल के साथ समझाती हूँ, मेरे पास एक वाटर है, एक ऑयल है, ठीक है। जैसे डेंसिटी की अगर आप बात करें, वाटर जो है वो बहुत ज़्यादा डेंस है, ठीक है, वो कॉन्सेंट्रेटेड है। मतलब अगर मेरे पास एक कंटेनर है, ठीक है, एक ग्लास है, उसमें कोई भी लिक्विड, आप उसको पोर करो, पोर करने पर अगर वो ईजिली पोर हो जाए तो वो आपका क्या है, डाइल्यूटेड कंपाउंड है, और अगर वो पोर ना हो तो वो कॉन्सेंट्रेटेड है, ठीक है ना। जैसे हम फिर, अ, आपका विस्कोसिटी को स्टडी करते हैं वैसा सा ही ये पॉइंट है, ठीक है बेटा। हाँ जी, तो और क्या क्या है इसमें, जितनी भी क्लासेस हैं आपकी, अगर बाय चांस कोई क्लास आपकी मिस हो गई है, वैसे तो आप करेंगे ही नहीं, अगर आपकी कोई क्लास मिस होती है तो सारी रिकॉर्डेड क्लासेस आपको यहाँ पर मिलेंगे बेटा, नोट्स मिलेंगे, होमवर्क आपको प्रोवाइड किया जाएगा, रेगुलरली आपके टेस्ट होंगे और जितना भी स्टडी मटेरियल होगा वो सब आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है, जितना भी स्टडी मटेरियल होगा। और ऑल्सो अगर आपका कोई एनसीईआरटी का आपका डाउट है, ठीक है, जो आपका सॉल्व नहीं हो पा रहा है, हर एनसीईआरटी, हर एनसीईआरटी क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पर यूनिक सॉल्यूशंस मिलेंगे, ठीक है।
ये कोर्स आपके लिए बेस्ट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर हैं हमारे देखिए बहुत होनहार टीचर्स, ठीक है, बहुत अच्छे मेंटर्स हैं, बहुत अच्छे से बहुत इंटरेस्टिंग वे से आपको पढ़ाएंगे और बहुत मज़ा आने वाला है। और देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मैंने कुछ, आ, आपको स्टूडेंट्स के बारे में बताया है, जैसे यहाँ पर नीलेश है, शानू है, यहीं से पढ़कर इनके 90 प्लस परसेंटेज आई है। ऑल्सो और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने eighty, eighty plus, eighty five plus score किया है। तो आप भी इसको, अ, ज्वाइन कीजिए और जल्दी से अच्छा सा, अच्छा सा आप मटेरियल लीजिए, उसको पढ़िए और अच्छे अच्छे रैंक लेकर आइए, अच्छे अच्छी परसेंटेज स्कोर कीजिए, ठीक है। और इस ऐप में क्या-क्या फीचर्स हैं बेटा, आपका जो भी डाउट है, किसी भी तरह का कोई भी डाउट है, आप क्या कर सकते हैं, उन डाउट्स को लेकर आप इस ऐप के ऊपर आइए, ठीक है। आपकी जैसे लेट से कोई भी आपके पास आपका डाउट है, ये मेरे पास मेरा डाउट है, देख reduction of metal centre in the aqueous paramagnetic ion involve, ठीक है। आप क्या कीजिए, जैसे ही आप ऐप ओपन करेंगे ना, वहां पर आपको मिलेगा एक कैमरा का साइन। कैमरा के ऊपर क्लिक करते ही जो भी आपका डाउट है उसको आप क्या कीजिए, क्रॉप कीजिए, ठीक है। क्रॉप करके आप उसको वहां पर डाल दीजिए और वहां पर आपको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। ऑल्सो आप साथ साथ में कमेंट्स कर सकते हैं, अपने टीचर को बता सकते हैं कि आपको क्या समझ में आया, क्या समझ में नहीं आया, क्या आपका डाउट है, राइट। और देखिए यहाँ पर आप इस तरह से कमेंट कर सकते हैं। हाँ जी, और आप इस कोर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस, इस नंबर के ऊपर को, अ, कॉल कर सकते हैं zero one two four seven one five eight two five zero, ठीक है। हाँ जी, तो जल्दी से बताइए, क्या आप class tenth board VIP course को ज्वाइन करना चाहेंगे? हाँ जी, जल्दी से बताइए बेटा, क्या आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहेंगे? हाँ जी।